यहाँ पर मैं दो Fabric Belt के ऊपर डिज़ाइन दिखाऊंगी, दो अलग-अलग होंगे। तो ये मैंने हाथ से ही बनाई है, बहुत ज़्यादा आसान है, कोई भी कपड़ों को इस तरीके से स्टिच करके आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप पेंसिल से आ, इस तरीके से आप फ़िश की पेंटिंग कर सकते हैं। ये थोड़ी अलग है, मैं पहले एक्चुअली सोच रही थी इस तरीके की बनाऊंगी, बट आ, नहीं, <laughs> मैं सीधा ये जो सिंपल सा है ये बना रही हूँ। आप चाहे तो वो भी कर सकते हैं, बहुत आसान है। फ़िश को पहले इस तरीके से आप पहले पेंसिल से मार्क कर आउटलाइन कर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्ट आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। मैं एक ही किया है, बाद में मैं सिर्फ कलर से ही करूँगी क्योंकि बहुत ही आसान है, इसलिए उतना टाइम <laughs> मैं वेस्ट नहीं करूँगी। बट आप चाहते हैं कि सब एकदम इक्वल हो तो आप पहले पेंसिल से मार्क कर सकते हैं, I mean outline कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ रेड कलर यूज़ कर रही हूँ, उसके बाद मैं यहाँ ये मॉफ कलर यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो सारे के एक कलर में ही कर सकते हैं, बट दूसरा दूसरा इस तरीके की कलर यूज़ करेंगे तो ज़्यादा कलरफुल होगी और ज़्यादा खूबसूरत भी लगेगा आपको। और कलर के लिए यहाँ मैं फेविक्रिल के AcrylicColor यूज़ कर रही हूँ। आप मार्केट में बहुत ईजीली आपको ये कलर मिल जाएगी कोई भी लोकल स्टेशनरी शॉप पे। आप कोई भी ब्रांड का भी यूज़ कर सकते हैं, फेविक्रिल की होगी, कैमल की होगी, कैमलिन की होगी, जैसे कि आपको पसंद है आप यूज़ कर सकते हैं AcrylicColor या फिर Fabric Colour. और ब्रश के लिए मैं यहाँ दो नंबर की राउंड ब्रश यूज़ कर रही हूँ। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर तीन ही कलर यूज़ करने वाली हूँ। अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पर और एक एक्स्ट्रा कलर ऐड करना तो आप वो भी कर सकते हैं। इसके ऊपर येलो अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि ये बेल्ट ऑलरेडी थोड़ी सी येलो तो नहीं है, बट लेमन येलो से थोड़ी सी लाइट टाइप की है, तो मैंने यूज़ नहीं किया है। और यहाँ पर मैं यहाँ थ्री डी आउटलाइनर अब यूज़ करने वाली हूँ, बट अगर आपके पास नहीं है तो आप ज़ीरो नंबर राउंड ब्रश और ब्लैक AcrylicColor से आप ये कर सकते हैं, ऐसे ही होगा। बट पहले ये जो अपने पहले फ़िश की जो पेंटिंग की थी ना, तो ये अच्छे से ड्राई हो जाए उसके बाद ही करना, नहीं तो इसके साथ मिलके ये स्प्रेड हो जाएगी। <laughs> और ये थ्री डी आउटलाइनर भी बहुत इजीली मार्केट में आपको मिल जाएगी। ये मैं यहाँ फेविक्रिल की यूज़ कर रही हूँ, आप कैमल का भी यूज़ कर सकते हैं। कैमल का बहुत अच्छा है, हाँ सच में, क्योंकि उसकी ट्यूब बहुत स्मूथ है, उंगली में दर्द नहीं होता है <laughs> और इसमें थोड़ी सी दर्द होती है। और ये जब ख़त्म हो जाए ना ये ट्यूब, तो बाद में इसके अंदर आप फिर से सेम कलर यूज़ करके इसके अंदर डाल के आप फिर से इसको रिफ़िल करके यूज़ कर सकते हैं। तो ये आ, अंदर जो ये छोटी-छोटी वर्क है इसको ज़रूर करना, तब जाके इसकी पेंटिंग की और खूबसूरत बहुत ज़्यादा दिखेगी।
तो ये आ, हम मैंने ये थोड़ी सी कर लिया है और बाकी का सारे में सेम प्रोसीड्योर से कर लूँगी। अब ध्यान रहे आपके हाथ पे ना लग जाए कलर, क्योंकि हाथ से कलर बहुत ड्रेस के ऊपर लग सकते हैं। तो ये देखिए मैंने पूरा कंप्लीट कर लिया है। वाह, कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। आप कोई भी लॉन्ग गाउन या टॉप के ऊपर इसको ट्राई कर सकते हैं, इस टाइप की बेल्ट को। आजकल तो ये बहुत ज़्यादा फैशनेबल भी है। और यहाँ पर मैंने यहाँ साइड पे मैंने सोचा स्टिच के ऊपर थोड़ी सी ये कलर कर देती हूँ, आई मीन बेल्ट के ये सारे बॉर्डर, तो ये अच्छा लगेगा। आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, बट ये अच्छा लग रहा है। और इसको ना आप वॉश भी कर सकते हैं, कोई डरने की बात नहीं है कि भी ये कलर है आफ्टर वॉश ये छूट जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है, एकदम कुछ भी नहीं होता है। आप हाथ से वॉश करना इसको। और ये देखिए आफ्टर कंप्लीट कितना ज़्यादा खूबसूरत है। <laughs> आप हाथ से इसको वॉश करना और हमेशा कोई माइल्ड डिटर्जेंट या शैम्पू या फिर इजी के साथ इसको वॉश करें हाथ से, मशीन के अंदर बिल्कुल ना डालें। और पेंट I mean हो जाने के बाद ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए ऐसे रख दीजिए, उसके बाद आप बैक साइड पे एक बार प्रेस कर लेना, बस, और कुछ नहीं करना है। और उसके बाद सेवेंटी टू आवर्स के बाद आप इसको चाहे तो वॉश भी कर सकते हैं। आप चलते हैं दूसरे की ओर, तो इसके लिए ना आप इस तरीके से पेंसिल से मार्क कर सकते हैं, बट मैं यहाँ <laughs> बस थोड़ी सी मार्क कर मार्क किया है बस आपको दिखाने के लिए। मैं यहाँ मार्क करके, क्योंकि बहुत लंबा बेल्ट है, उतना मार्क <laughs> नहीं करने वाली हूँ। और ये जो चिकर पेंटिंग है ना, तो इसको फ्लैट ब्रश से ही करना बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, खूबसूरत होगा। मैंने कभी राउंड ब्रश से ट्राई नहीं किया है। राउंड ब्रश से आउटलाइन करके आप कर सकते हैं, बट उसमें टाइम तो ज़्यादा लगेगा और इतना फिनिशिंग भी आएगा कि नहीं मुझे पता नहीं, शायद नहीं आएगा या फिर आ भी सकते हैं। <laughs> आउटलाइन करके आप कलर अंदर फिल कर सकते हैं राउंड ब्रश से। ज़ीरो नंबर राउंड ब्रश से ही करें, या फिर अगर आप फ्लैट ब्रश यूज़ करते हैं ना तो उसमें बहुत ज़्यादा आसान होगा, जल्दी होगा आपको। आप चार नंबर की फ्लैट ब्रश यूज़ करें इसके लिए। तो ये बीच बीच में आप देख सकते हैं थोड़ी सी गैप दे के मैं यहाँ वाइट कलर यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि अंदर और एक कलर यूज़ करना है। ये जो है ना यहाँ पर, तो यहाँ पर मैं deep brill purple colour use कर रही हूँ। एक्चुअली ये कलर सारे डिसाइड करते हैं मेरे हस्बैंड। मुझे ये कलर कॉम्बिनेशन इतना ज़्यादा अच्छा लग रहा है वाइट के साथ या और इसके ऊपर ये कलर <laughs> बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। आप भी कोई लाइट कलर के ऊपर डार्क कलर से पेंट करें, डार्क कलर के ऊपर हमेशा कोई लाइट कलर से पेंट करें तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत होगा। तो इस तरीके की आप बेल्ट बना सकते हैं। और ये आइडिया आपको कैसा लगा वो कमेंट करके ज़रूर बताना, मुझे भी अच्छा लगेगा। আর বাঙালি হলে অবশ্যই বাংলায় কমেন্ট করতে পারো, কি কি জানতে চাও সব বলতে পারো, বাংলায় সব প্রশ্নের উত্তর পেয়ে যাবে। আর বাংলায় ভ্লগের চ্যানেল দেখতে হলে আমার চ্যানেলের লিঙ্কটা ডেসক্রিপশানে আছে, ভ্লগের চ্যানেল, তো দেখতে পারো, ভালো লাগবে।
तो ये वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे ना तो लाइक ज़रूर कर देना, मुझे भी अच्छा लगेगा। और आप किस टाइप की डिज़ाइन देखना पसंद करते हैं कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you so much for watching this video. Have a very very good day, take care. ये देखिए यहाँ पर मैं ना, आप चाहे तो बॉर्डर भी बना सकते हैं वाइट कलर या डीप पर्पल कलर से, बट मैं यह नहीं कर रही हूँ, ये ऐसे ही खूबसूरत ज़्यादा लग रहा है। ये देखिए हो गई है, अब दोनों साथ में कितना अच्छा लग रहा है। Thank you so much for watching. Have a very very good day. Take care. Bye bye.